राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। सबसे पहले आप सभी को साल की सबसे बड़ी एकादशी, उत्पन्ना एकादशी की अनंत और अनंत शुभकामनाएँ। जैसे कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है उत्पन्ना एकादशी, अर्थात जिस एकादशी में किसी भी चीज़ का उत्पन्न हुई है उसको उत्पन्ना एकादशी बोलते हैं। उत्पन्ना एकादशी पे भगवान श्री हरि विष्णु के शरीर से माता हाँ एकादशी उत्पन्न हुई थी और उन्होंने एक राक्षस को मारा था और भगवान श्री हरि विष्णु ने उनको आशीर्वाद दिया था कि जो भी व्यक्ति एकादशी का व्रत करेगा उसका पुनरपि जन्म पुनरपि मरणम, अर्थात बार बार जन्म लेने की और बार बार मरने की जो प्रतिक्रिया है वो समाप्त हो जाती है। उत्पन्ना एकादशी, वैसे तो देखो किसी भी एकादशी से व्रत उठा सकते हैं, लेकिन अगर मैं बात करूं उत्पन्ना एकादशी की, तो उत्पन्ना एकादशी से जो आप व्रत उठाते हैं वो अपने आप में बहुत सर्वोत्तम व्रत माना जाता है। अगर अभी तक आपने एकादशी का व्रत नहीं उठाया है तो आप उत्पन्ना एकादशी से अपने एकादशी के व्रत का प्रारंभ कर सकते हैं। आज मैं आपको बताने वाली हूँ उत्पन्ना एकादशी की एकदम सरल पूजा विधि और भगवान श्री हरि विष्णु को लगने वाला एक प्रिय भोग। उत्पन्ना एकादशी, देखो एकादशी का जो व्रत होता है ना वो त्रिदिवसीय व्रत की श्रेणी में आता है। एक दिन का व्रत नहीं होता, उसमें तीन दिन का व्रत होता है। नंबर एक, दसवीं तिथि पे कुछ नियमों का पालन करना चाहिए, जैसे कि दसवीं तिथि पे पृथ्वी शयन करना चाहिए, दसवीं तिथि पे आपको लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, दसवीं तिथि पे मसूर की दाल का सेवन नहीं करना चाहिए। दसवीं तिथि अर्थात एकादशी से एक दिन पहले चावल निषेध होते हैं, क्योंकि चावल को डाइजेस्ट होने में अराउंड आठ घंटे का समय लगता है, इसलिए दसवीं तिथि पे रात्रि को चावल खाने की मनाही होती है। एकादशी वाले दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त में उठ के पानी में कुछ ना कुछ डाल के आपको स्नान करना चाहिए। देखिए अगहन का महीना चल रहा है और इस महीने में यमुना स्नान की बहुत बड़ी महिमा है। जैसे कि कार्तिक में गंगा स्नान की महिमा होती है, वैसे ही मार्गशीर्ष अर्थात अगहन के महीने में यमुना स्नान की बहुत बड़ी महिमा है। अगर आपके घर के आसपास कोई भी यमुना जी हैं तो वहाँ पे जाके आप स्नान कीजिए। अगर यमुना जी नहीं है तो फिर पानी में यमुना जी का जल डाल के स्नान कीजिए। और अगर यमुना जी भी नहीं है तो फिर पानी में आप गंगा जल डाल के स्नान कर सकते हैं। सप्त नदियों में से किसी का भी जल डाल के आप स्नान कर सकते हैं। याद रखिए, जब भी कोई विशेष एकादशी होती है तब आपको खाली पानी से स्नान नहीं करना होता, पानी में कुछ ना कुछ डालकर ही स्नान करना होता है। उससे आपको अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। आगे जाके ना कुंभ का मेला भी लगने वाला है, अगर आप चाहते हो कि मैं उस पर भी वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं मैक्सिमम उस पर भी वीडियो बनाने की आपकी पूरी तरीके से कोशिश, पूरी मेरी कोशिश रहेगी। खैर, पानी में गंगा जल डाल के स्नान कीजिए। उसके बाद पीले रंग के ही कपड़े पहने, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु को पीला रंग बहुत ज़्यादा प्रिय था, इसलिए पीले रंग के ही आपको वस्त्र पहनने हैं। पीले रंग के वस्त्र पहनने के बाद पूरा घर आपको गंगा जल से शुद्ध करना है। पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव कीजिए। उसके बाद अपने मंदिर प्रांगण में आ जाइए। मंदिर प्रांगण में अगर आपके घर पे बाल गोपाल, लड्डू गोपाल की सेवा है या फिर जुगल जोड़ी सरकार की सेवा है, उनको इस दिन पंचमृत से स्नान कराइए। पंचमृत से स्नान कराने के बाद उनको सुंदर सुंदर पोशाक पहनाइए। देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि हर एकादशी पे भगवान को आप नए वस्त्र पहनाओ, लेकिन हर एकादशी पे भगवान को आप कम से कम पीले रंग के वस्त्र तो ज़रूर और ज़रूर पहनाइए। एक बात का आपको याद रखना है, है कुछ ना नियम बांध लो अपने, जैसे कि पूर्णमासी पे पंचामृत में स्नान कराऊंगा, एकादशी पे पंचामृत पे स्नान कराऊंगी, ठीक है ना, अमावस्या आएगी पंचामृत से स्नान कराऊंगी, या फिर महीने के कोई भी बड़े ओकेशन आते हैं उसमें आप अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल और जुगल जोड़ी सरकार को पंचामृत से स्नान कराने का संकल्प बांध सकते हो। वैसे तो रोज़ सादा पानी से स्नान कराते हो, लेकिन ओकेशन पे पंचामृत से स्नान कराने की शास्त्रों में बहुत बहुत बड़ी महिमा कही गई है। अब आपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल को स्नान कराया, अब बारी आती है आपको उनका संकल्प लेने की। देखिए, कोई भी त्योहार हो गया, कोई भी व्रत हो गया, कोई भी दान हो गया, बिना संकल्प के आधा अधूरा माना जाता है। राजा बलि ने भगवान को तीन पग भूमि दी थी और वो भी संकल्प के साथ दी थी, तभी भगवान पे, तभी भगवान राजा बलि पे जो थे वो रीझ गए थे। तो संकल्प लीजिए। संकल्प में आपको क्या करना है, हाथ देखो, वैसे तो चावल से संकल्प लिया जाता है, लेकिन एकादशी पे चावल निषेध होते हैं, तो आपको हाथ में दो लौंग लेनी है, एक इलायची लेनी है, एक या दो का सिक्का लेना है, सुपारी लेनी है, और आपको संकल्प कुछ इस प्रकार से लेना है, श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु। मैं अपना संकल्प ले रही हूँ, आप अपना नाम से बोलिएगा। मेरा नाम आशु चौहान है, मेरा गोत्र केमलक्ष है, मेरा निवास स्थान इस समय पे जो मैं व्रत रखूंगी ये मैं यूपी के एक गांव में जिसका नाम रजोहा है वहाँ पे व्रत रखूंगी। आपका जहाँ पे भी आप रहकर व्रत रख रहे हो, जैसे कि मैं मथुरा वृंदावन की रहने वाली हूँ, लेकिन मैं वहाँ पे व्रत नहीं रख रही, तो मैं जिस स्थान पे आप व्रत रख रहे हो उस स्थान का आपको नाम बोलना होता है। तो आप बोलोगे कि मेरा नाम आशु चौहान है, मेरा, आप अपना नाम बोलोगे, आप अपना गोत्र बोलोगे। अनमैरिड जो लड़कियां हैं वो अपनी शादी से पहले का गोत्र बोलेंगी, जैसे कि मेरी शादी से पहले का जो गोत्र है वो कौशल है, लेकिन शादी के बाद मेरा गोत्र केमलक्ष हो गया, तो मैं अपना केमलक्ष नाम ही, गोत्र ही बोलती हूँ। उसके बाद फिर आपको बोलना है कि आज मैं पूरी श्रद्धा भाव से उत्पन्ना एकादशी का व्रत कर रही हूँ। ये व्रत मैं फलाहार खा के करूँगी और जो भी सामग्री है वो आप भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में समर्पित कर दीजिए। उसके बाद आपको भगवान श्री हरि विष्णु की कथा पढ़नी है। एकादशी की छोटी सी पुस्तक आती है, उसमें हर एकादशी की अपनी अपनी कथा अलग अलग होती है। तो उत्पन्ना एकादशी की इस दिन आपको कथा अवश्य पढ़नी है। कथा पढ़ने के बाद भगवान को उनका प्रिय भोग लगाना है। कहते हैं उत्पन्ना एकादशी पर आ, आप अगर गुड़ का और बादाम का अगर भोग लगाते हैं, गुड़ और बादाम का भोग लगाने से आपको तोते की योनि से मुक्ति मिल जाती है। चौरासी लाख जो योनियाँ होती है उसमें जो तोते की योनि होती है उससे मुक्ति मिल जाती है। तो श्री हरि विष्णु को उत्पन्ना एकादशी पर आप गुड़ का भोग लगाइए और साथ ही के साथ बादाम का भोग लगाइए। उसके बाद आपको विधि विधान से आरती करनी है। आरती करने के बाद तुलसी मैया के पास जाइए, तुलसी मैया के पास एक आसन बिछाइए। आसन बिछाने के बाद तुलसी मैया का एक दीप प्रज्वलित कीजिए। उसके बाद तुलसी मैया की कम से कम चार परिक्रमा, ज़्यादा से ज़्यादा आप जितनी मर्जी परिक्रमा कर सकते हो आप उतनी मर्जी परिक्रमा कीजिए। वहीं पे बैठकर आपके गुरु ने जो मंत्र दिया है उस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। अगर आपको गुरु ने कोई भी मंत्र नहीं दिया तो आप एक चमत्कारी मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी जाप कर सकते हैं, या फिर हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे का भी जाप कर सकते हैं। तुलसी मैया की पूजा हो गई, लड्डू गोपाल की पूजा हो गई। अब आपके घर के नित्य नियम के जो भी कार्य हैं, जैसे कि आपका व्रत है लेकिन पूरे परिवार के लिए खाना बनाना है तो वो नित्य नियम से कार्य कीजिए। लेकिन इस दिन किसी की निंदा हो गई, किसी की चुगली हो गई, नहीं करना है। इस दिन हाँ सोना भी नहीं है। एकादशी वाले दिन दिन में सोने की शास्त्रों में मनाही हो गई है। एकादशी वाले दिन दिन में नहीं सोया जाता है। इनफैक्ट एकादशी का जब व्रत होता है ना, या फिर कोई भी व्रत होता है, व्रत केवल और केवल शारीरिक रूप से नहीं रखा जाता, अपितु आध्यात्मिक और मानसिक रूप से भी रखा जाता है। पूरे दिन भगवान के नाम का सिमरन करना है, पूरे दिन भगवान के नाम का जप करना है। जितना ज़्यादा अगर आप पूरे दिन आप सोलह माला का जाप करते हैं तो कोशिश कीजिए एकादशी पे बत्तीस माला का जाप करें। ये मैंने आपको बता दिया कि आपके गुरु ने जो मंत्र दिया हुआ है आप उस मंत्र का जाप कीजिए। अगर कोई भी गुरु दीक्षा नहीं ले रखा तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी जाप कर सकते हैं। वो बहुत चमत्कारी मंत्र है। श्रीमद् भागवत महापुराण में 18 बार इस मंत्र का वर्णन किया गया है। 18 बार ये मंत्र है। शाम की पूजा के वक्त आपको घर के मुख्य द्वार पे दो दीपक जलाने हैं। शाम की पूजा के वक्त बहुत सिंपल पूजा है। शाम की पूजा में आपको कोई संकल्प नहीं लेना होता। एक दीपक आपको भगवान श्री हरि विष्णु के समक्ष जलाना है, आरती करनी है, है और एक दीपक तुलसी मैया के समक्ष जलाइए। दो दीपक घर के मुख्य द्वार पे अवश्य और अवश्य जलाइए और एक दीपक आकाश दीप दान जरूर कीजिए। देखिए, पितरों की पूजा के बिना ना कोई भी व्रत आधा अधूरा माना जाता है, तो आकाश दीपदान आप जरूर और जरूर कीजिए। और पितरों का जो दीपदान होता है वो आकाश पे ही होता है, ठीक है ना। तो एक आकाश दीपदान कीजिए। एकादशी ना बहुत बड़ी है ये, और एकादशी पे रात्रि जागरण का विशेष महत्व है, मतलब रात को जगकर पूरी रात भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का उच्चारण किया जाए। लेकिन आप पूरी रात नहीं जग सकते, ये कलयुग है, तो कम से कम 11-12 बजे तक जगकर भगवान श्री हरि विष्णु के नामों का उच्चारण कीजिए। अगर उतना भी नहीं कर सकते तो अपनी अपसेंट में एक अखंड जोत जला दीजिए, जो आपकी साक्षी बनकर पूरी रात आपके मंदिर प्रांगण में जलती रहेगी। उसके तत्पश्चात अगले दिन द्वादशी आती है। द्वादशी पे सुबह सुबह उठिए, उठने के तत्पश्चात स्नान कीजिए। उसके बाद द्वादशी पे हरिवासन समय निकलने के बाद व्रत का पारण करना होता है। देखो, एकादशी का व्रत का संपूर्ण फल आपको तभी मिलता है जब आप सही समय पे, सही तिथि पे व्रत का पारण करते हैं। अब व्रत का पारण कैसे करना है, हाँ, क्या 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 टाइमिंग है, ये मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगी। मेरा नंबर है चार बार नौ बीस पच्चीस पैंसठ। मैं दोबारा से रिपीट करती हूँ, चार बार नौ बीस पच्चीस पैंसठ। आपका बच्चा जॉब करेगा या बिजनेस करेगा, बिजनेस करेगा तो किस फील्ड में बिजनेस करेगा, जॉब करेगा तो किस फील्ड में जॉब, जॉब करेगा, आपकी शादी का योग कब बन रहा है, संतान प्राप्ति का योग कब बन रहा है, मेडिकल ट्रीटमेंट से संतान प्राप्ति होगी या नॉर्मली होगी, ये सभी जानकारी आप मेरे से कुंडली के माध्यम से जान सकते हैं। लेकिन याद रखिए, इस नंबर पे किसी भी प्रकार से कोई क्वेश्चन आंसर पूछने के लिए मुझे फ़ोन मत कीजिए और कुंडली दिखाना बिल्कुल भी फ्री नहीं है, कुंडली दिखाने के थोड़े से चार्जेस हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा। आप सभी को उत्पन्ना एकादशी की अनंत और अनंत शुभकामनाएं। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.